Hello everyone, welcome to Account Mantra. Let's make account easy and score full marks. Student, आज हम चैप्टर वन की क्लास थर्ड के अंदर जो नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस की है, इसमें आज हम लोग कुछ क्वेश्चन आंसर्स ना लेंगे टी एस ग्रेवाल के कुछ क्वेश्चन लेंगे और उनके आंसर्स निकालने की कोशिश करेंगे। अभी तक हमने थ्योरेटिकल पार्ट में पढ़ा कि नॉट फॉर ऑर्गेनाइजेशंस क्या होती हैं और नॉट फॉर ऑर्गेनाइजेशन के फाइनेंशियल स्टेटमेंट में हम लोग receipt and payment account, income and expenditure account और बैलेंस शीट बनाते हैं। रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट के अंदर हमने देखा कि ये कैश बेसिस के ऊपर बनाई जाती हैं और इसमें दोनों रेवेन्यू और कैपिटल नेचर दोनों के अकाउंट्स इसमें लिखे जाते हैं। और सिंपल वे में कहा जाए तो ये कैश और बैंक बुक की एक एब्स्ट्रैक्ट एक समरी होती है रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट। और उसी तरह से इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट जो होता है वो एक तरह का प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट होता है जो अक्रूवल बेसिस के ऊपर बनता है और जिसमें ईयर के सारे इनकम और एक्सपेंस अकाउंट अकाउंट फॉर किए जाते हैं। क्योंकि ये नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन के लिए बनता है, इसलिए नेट प्रॉफिट की जगह हम लोग उसे सरप्लस कहते हैं और सरप्लस जो होता है वो हमारा excess of income over expenditure होता है और इन केस ऑफ लो ये डेफिशिट होता है, डेफिशिट कहलाता है और डेफिशिट जो होता है वो excess of expenditure over income होता है। बैलेंस शीट में हमने जाना था कि बैलेंस शीट में हम लोग कैपिटल की जगह कैपिटल फंड यूज करते हैं, जहां हमें स्पेसिफिक फंड्स मिलते हैं वहां हम लोग उन्हें स्पेसिफिक अकाउंट में मेंटेन करते हैं और उसकी इनकम और एक्सपेंसेस हम वहीं अकाउंट फॉर करके एक सेपरेट फंड अकाउंट बनाते हैं। अब हम लोग कुछ क्वेश्चन ना लेते हैं। सबसे पहले मैं क्वेश्चन छः लेता हूं जो मैं अभी आपके सामने देना दिखा रहा हूं। क्वेश्चन छः जो है टी एस ग्रेवाल का, यह अभी आपके सामने आ रखा होगा, जो है following is the summary of cash transaction of Good Health Club for the year ending thirty first March two thousand and eighteen. ये क्वेश्चन सीबीएसई 2019 के एग्जाम में आया था और इसमें हमें गुड हेल्थ क्लब की रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट के बारे में बनाने के लिए कहा गया है। क्वेश्चन आपके पास है, आप इसे अपनी टी एस ग्रेवाल की किताब में भी देख सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट बनाते हैं और मैं आपको इसके अंदर सब चीज़ों के बारे में बताऊंगा, एक एक ट्रांजैक्शन के बारे में कि वो क्या है और वो ट्रांजैक्शन हमारे पास रिसिप्ट अकाउंट में आएगी या पेमेंट अकाउंट में आएगी और वो क्यों रिसिप्ट या पेमेंट अकाउंट के अंदर आएगी। चलिए बनाते हैं receipt and payment account. Receipt and payment account of Good Health Club for the year ending 31st March 2018. मैंने आपको बताया था डेबिट साइड पे हम लोग रिसिप्ट लेते हैं और क्रेडिट साइड पे हम लोग पेमेंट्स लेते हैं। एक चीज़ हमने और ज़रा जानी थी कि ये रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट जो है वो हमारे कैश और बैंक बैलेंस से शुरू होती है। हमें भी ओपनिंग बैलेंस दिया गया है कैश का और बैंक का, तो वो हम लोग डेबिट साइड पे लिखते हैं to opening balance brought down. Cash balance जो हमें दिया गया है सत्तर हजार रुपये का, बैंक तीन लाख रुपए। स्टूडेंट एक चीज का ध्यान रखना है आपने, जब भी हम लोग ये अमाउंट लिख रहे हैं तो हमेशा हम लोग ये जरूर देखें कि अमाउंट एक सीध में देना लिखे जाएं। जैसे मैंने लिखा है जीरो जीरो जीरो, उसके नीचे यहाँ zero zero zero, seven zero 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 और थ्री, ये एक सीध में लिखा जाना चाहिए क्योंकि जब हम लोग टोटलिंग करते हैं तो उस वक्त ये बहुत काम में आते हैं हमारे। नहीं तो अगर हम लोग इसको थोड़ा भी टेढ़ा मेढ़ा लिखेंगे तो टोटलिंग में हमेशा गलती होने के चांसेस रह जाते हैं और उससे हमारा आंसर सही नहीं आता। उसके बाद सब्सक्रिप्शन रिसिप्ट है, सब्सक्रिप्शन भी रिसिप्ट है तो हम लोग यहाँ लिखेंगे टू सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड। क्योंकि ये कैश अकाउंट है इसलिए हमें केवल उस साल का नहीं, जितना अमाउंट हमारे पास आया है वो हमें सारा का सारा इसमें लेना है। 2016-17 का इसके अंदर कुछ अमाउंट आ रखा है चालीस हजार रुपये, 2017-18 तीन लाख पिचहत्तर हजार रुपये, 2018-19 बीस हजार रुपये। तो ये हमने रिसिप्ट साइड में ले लिया। इसके बाद उन्होंने दिया है डोनेशन फॉर जिम, ये भी रिसिप्ट है, टू डोनेशन फॉर जिम, चाहे स्पेसिफिक डोनेशन हो चाहे कोई भी डोनेशन हो, वो सब हमारी रिसिप्ट एंड पेमेंट के अंदर रिसिप्ट साइड पे आती हैं, one lakh sixty four thousand. उसके बाद एडमिशन फीस है, वो भी रिसिप्ट है, टू एडमिशन फीस, ये एडमिशन फीस हमारी जो है वो फोर्टीन थाउजेंड रुपीज़ की है। उसके बाद life membership fees, to life membership fees forty five thousand की। उसके बाद वेजेस एंड सैलरीज हैं, वेजेस एंड सैलरीज की पेमेंट की जाती है तो हम लोग यहाँ पे बाई पेमेंट लिखेंगे, by wages and salaries fifty five thousand rupees. उसके बाद लोकल रेंट है, क्योंकि ये एक हेल्थ क्लब है तो लोकल रेंट अगर हम लोग अपने घर, घर में घरेलू इस्तेमाल में देखें तो वहाँ पे लोकल रेंट जो होता है वो पेमेंट होती है क्योंकि वो बैंक को दिया जाता है। लेकिन हेल्थ क्लब के अंदर, हेल्थ क्लब के अंदर अपने मेंबर्स का सामान रखने के लिए हेल्थ क्लब लॉकर बना के रखते हैं और उनका रेंट उनसे रिसीव करते हैं। तो ये हमारी एक रिसिप्ट है टू लॉकर रेंट।
Eleven thousand rupees. Invested in nine percent debenture of X Y Z limited. मैंने आपको बताया था कि हम लोग इसके अंदर रेवेन्यू और कैपिटल दोनों नेचर की जो पेमेंट होती है वो पेमेंट साइड में लिखते हैं। ये हमने पेमेंट की है nine percent debenture of X Y Z limited दो लाख चालीस हजार रुपये। हेल्थ जर्नल, हेल्थ जर्नल क्योंकि health journal health club journal purchase करता है, बुक्स एंड पीरियोडिकल्स होते हैं। हेल्थ जर्नल ये जो पेमेंट है ये भी पेमेंट साइड में लिखी जाएगी फाइव थाउजेंड रुपीज़। स्टेशनरी, जो स्टेशनरी परचेज की है उसके लिए पेमेंट की है तो वो भी पेमेंट साइड में लिखी जाएंगी twelve thousand five hundred rupees. एक बात का ध्यान जरूर रखना कि ये जो भी लिख रहे हैं वो हमेशा एक सिमेट्रिकल लाइन में लिखना है ताकि टोटलिंग में मुश्किल ना हो। By insurance premium, insurance premium भी पेमेंट है तो ये भी पेमेंट साइड में आएगा। इरिस्पेक्टिव ऑफ कि इसमें कितना हमारा प्रीपेड है या कितना इस साल के लिए है कितना, क्योंकि ये रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट है, इसमें जो टोटल अमाउंट हमने पे किया है वो सारा का सारा आएगा। कोरियर चार्जेस ये भी पेमेंट है बाई कोरियर चार्जेस आठ सौ रुपये के। म्यूनिसिपल टैक्सेस ये भी पेमेंट है। नौ हज़ार पाँच सौ सत्तर रुपये। मशीनरी परचेज, फिर मशीनरी परचेज हालांकि कैपिटल पेमेंट है लेकिन रेवेन्यू और कैपिटल पेमेंट दोनों पेमेंट में आती हैं तो मशीनरी परचेज भी हम लोग पेमेंट साइड में लिखेंगे।
Thirty eight thousand rupees. Sale of old newspaper. Sale of old newspaper, जब हम लोग न्यूज़पेपर की सेल करते हैं तो हमें पता है कि हमारे पास पैसे आते हैं, तो हम लोग इसे रिसिप्ट साइड में लिखेंगे to sale of old newspaper तीन सौ रुपये। Interest on bank balance, bank ने हमें इंटरेस्ट दिया है तो ये हमारी रिसिप्ट है। टू बैंक इंटरेस्ट सत्रह सौ चालीस रुपये। और इसमें उन्होंने हमें कैश बैलेंस दे रखा है ईयर एंड के ऊपर, by cash in hand forty three thousand. अब इसने हमें इसका मतलब जो क्लोजिंग कैश बैंक के बैलेंस है वो हमें नहीं दिया गया है, वो हमें निकालना है by balance at bank closing. ये हमारा बैलेंसिंग फिगर से आएगा। अब हम लोग रिसिप्ट अकाउंट का टोटल कर लेते हैं और उसके बाद पेमेंट अकाउंट के अंदर भी हम लोग टोटल करेंगे। जो हमारा बैलेंस, जो कैश बैलेंस है उसको छोड़ के बाकी हमारे पास जो पैसा रह गया है, हम देखते हैं कि हमारा रिसिप्ट अकाउंट का जो टोटल है वो आया है दस लाख इकतालीस हजार चालीस रुपये, दस लाख इकतालीस हजार चालीस रुपये। ये बैलेंस दोनों साइड में बराबर रहता है, दस लाख इकतालीस हजार चालीस रुपये। अब हम लोग इससे कैश इन हैंड ज़रा निकालेंगे तो हम लोग देखेंगे कि हमारे पास जो कैश इन हैंड आ रहा है वो आ रहा है छः लाख तीस हजार चार सौ दस रुपये का। इस जब हम लोग इस फिगर को इसमें डालेंगे तो हमारे पास ये टोटल दस लाख इकतालीस हजार चालीस रुपये का आएगा। इसका मतलब हमें पहले यहाँ तक टोटल करना है और जो टोटल आएगा वो हमें दस लाख इकतालीस हजार चालीस रुपये में से माइनस करना है और माइनस करने पे हमें जो क्लोजिंग बैलेंस एट बैंक है छः लाख तीस हजार चार सौ दस रुपये का वो अमाउंट आ जाएगा। ये हमें यहाँ लिखना नहीं है, ये केवल एक वर्किंग नोट के अंदर हमें टोटल करना है। तो इस तरह से हम लोग रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट बनाते हैं। अब अगली क्लास में हम लोग जानेंगे कि हमें रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट जो दे रखा है और उसके साथ में हमें कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन भी दे रही है। उन एडिशनल इंफॉर्मेशन और रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट से हम लोग इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट और बैलेंस शीट कैसे ड्रॉ करेंगे वो हमारे नेक्स्ट क्लास में हम लोग लेंगे। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।